हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और अगर नहीं तो आज के वीडियो के बाद ज़रूर हो जाएंगे, क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ दांत दर्द दूर करने के कुछ घरेलू उपाय। तो देर किस बात की है, करते हैं शुरू से शुरू। वैसे आज के टाइम में दांत का दर्द एक कॉमन प्रॉब्लम है। इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे दांतों में कीड़े, दांतों में सड़न, दांत साफ ना होना, बैक्टीरियल इन्फेक्शन या फिर दांतों का कमजोर होना। बहुत सारे लोग इन प्रॉब्लम्स के लिए दवाएं खाते हैं, लेकिन आपको दवाइयाँ खाना अगर पसंद नहीं है तो आप कुछ घरेलू उपाय अपनाकर इन प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए सबसे पहले सरसों का गुनगुना तेल, जिसमें चुटकी भर नमक मिलाकर अगर आप अपने मसूड़ों की मालिश करते हैं तो इससे न केवल दांत के दर्द में आराम आता है, बल्कि मसूड़ों की सूजन भी कम होती है। इसके अलावा अमरूद की ताज़ी पत्तियां चबाने से भी दांत के दर्द में आराम आता है और साथ ही मुंह की और समस्याएं भी दूर हो जाती हैं, जैसे कि मुंह में बदबू आना या फिर कीड़ों का लगना भी इससे ठीक हो जाता है। इसके अलावा अगर आप ताज़े अमरूद के पत्तों को पानी में उबाल कर इसे हल्का सा ठंडा करते हैं और फिर इस पानी का इस्तेमाल आप कुल्ला करने के लिए दिन में तीन से चार बार करते हैं तो आप नोटिस करेंगे कि आपके दांत के दर्द में ना केवल काफ़ी आराम आएगा, बल्कि आपको मुंह से संबंधित और भी समस्याओं में बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। अगर आपके दांत में तेज़ दर्द हो रहा है तो आप लौंग को टॉफ़ी की तरह चूसते रहें, इसे मुंह में रखें। आप नोटिस करेंगे कि आपके दांत के दर्द में काफ़ी आराम महसूस होगा। इसके अलावा दांत दर्द से छुटकारा पाने के लिए एक बहुत ही आसान और इफ़ेक्टिव तरीका है। इसके लिए लेना है आपको एक ग्लास गर्म पानी, उसमें डालना है दो से तीन चुटकी नमक। आप कोई भी नमक इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहें तो आप सादा नमक इस्तेमाल करें, चाहें तो आप सेंधा नमक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो भी नमक आपके पास हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। साथ ही आपको लेना है इसमें दो से तीन चुटकी फिटकरी। इसके बाद आपको इस पानी का एक बड़ा सा घूंट लेकर अपने मुंह में रखना है दस से पंद्रह सेकंड तक और उसके बाद कुल्ला करके थूक देना है। उसके बाद दोबारा से ऐसा करना है और फिर दस से पंद्रह सेकंड दोबारा रख के इसे फिर से थूक देना है। ऐसा करने पे आपको एक बार में एक ग्लास पानी का इस्तेमाल करना है। ऐसा करने से आपके मुंह में सिकाई होगी और दर्द से आराम मिलेगा। आप इस प्रयोग को दिन में तीन से चार बार करके देखिए, आपको काफ़ी ज़्यादा आराम मिलेगा। इसके अलावा फिटकरी का पाउडर बनाकर आप अगर दर्द वाली जगह पर मुंह में मसाज करते हैं तो भी काफ़ी आराम आता है। तो फ्रेंड्स, इन उपायों को इस्तेमाल कीजिएगा, आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। और हाँ, अपनी ओरल हाइजीन का ध्यान ज़रूर रखिएगा ताकि आप इस तरह की प्रॉब्लम से हमेशा दूर रहें। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बेशक कितने भी व्यस्त रहिए।